कन्या राशि वालों, आपके लिए सबसे बड़ा काल है इस नाम का व्यक्ति। मित्रों, अगर यह व्यक्ति आपके साथ है तो आप अपने जीवन में कभी भी सफल नहीं हो पाओगे, क्योंकि मित्रों यह व्यक्ति आपकी जिंदगी का सबसे बड़ा दुश्मन है। आपकी जिंदगी को बर्बाद करने में भी इसी व्यक्ति का हाथ है। जी हाँ मित्रों, ध्यान से सुनेगा कि आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही कुछ अवगुण, कुछ ऐसी गलत आदतों के बारे में बताने वाले हैं जो हो सकता है कि आपके आसपास के किसी व्यक्ति में हो, यानी कि हो सकता है कि आपके साथ काम करने वाले सहकर्मी के रूप में हो, आपके मित्र के रूप में हो, या आपके कोई बहुत ही करीबी इंसान में यह गुण हो। तो मित्रों, आज ही उस इंसान से रिश्ते नाते तोड़ दीजिए, उससे दूरी बना लीजिए, वरना मित्रों आप बर्बाद हो जाओगे। और अगर वह व्यक्ति आपका बहुत ही खास है तो आप उससे हाथ जोड़कर विनम्र अनुग्रह कर सकते हैं कि आज से ही इन आदतों को छोड़ दे। तो मित्रों, वीडियो अत्यंत महत्वपूर्ण होने वाली है। हम आप सभी को एक बार फिर से कह रहे हैं, शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जो भी भक्त अपनी माँ के लिए सच्चे दिल से जय माता दी लिखेगा, माता रानी उनकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेगी। तो मित्रों, मतलबी, जी हाँ, ध्यान से सुनेगा कि मतलबी इंसान कैसे होते हैं और कैसे इनसे हमें दूर रहना चाहिए। सबसे आसान तरीका है आपके प्रति उसके स्वभाव को समझना। जी हाँ, अब सच्चा मित्र वही होता है जो हर समय आपका ख्याल रखे। आप जब बुलाए वह बिन बुलाए भी दौड़ा चला आए और आपको हमेशा जिंदगी का महत्वपूर्ण अंग माने। लेकिन जो व्यक्ति मित्रों आपके साथ ऐसा ना करे, जो व्यक्ति आपको केवल जरूरत पड़ने पर ही याद करे, वह सबसे बड़ा मतलबी दोस्त है। और मित्रों, अगर इस व्यक्ति का साथ आपके साथ है तो आप अपने जीवन में कभी भी सफल नहीं हो सकते। जी हाँ मित्रों, अब बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो आपको देखकर आपसे ईर्ष्या करते हैं, यानी कि मित्रों आपसे जलन करते हैं, आपके मन में उनके प्रति जलन की भावनाएं रहती है। मित्रों, जो लोग दूसरों के जीवन को देखकर ईर्ष्या करते हैं उनसे भी दूर रहें, क्योंकि मूर्ख को शिक्षा देने का कोई लाभ नहीं। मूर्ख व्यक्ति किसी के ज्ञान उपदेश को नहीं समझता, इसलिए मित्रों ऐसे लोगों से किसी भी तरह का संपर्क करने में समय की बर्बादी और जीवन की बर्बादी होती है। इसलिए मित्रों, जो लोग ईर्ष्या रखते हैं, जलन की भावना रखते हैं, यह लोग हमें अंदर ही अंदर कमज़ोर भी कभी-कभी बना देते हैं। क्योंकि मित्रों, इन लोगों को देखकर भी हमारे मन में तरह-तरह के नकारात्मक विचार भी आने लग जाते हैं और हम ऊंचाई की उस कामयाबी पर जाने से पहले भी बहुत बार सोच विचार करने लग जाते हैं। इसलिए मित्रों, जो लोग आपसे जलते हैं उनसे किसी भी प्रकार का संपर्क ना रखें। साथ ही मित्रों, लालची इंसान, अब ध्यान से सुनिएगा कि लालच इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन रहता है। मित्रों, जो इंसान लालच करता है वह तो उसके लिए बुरा होता ही है, लेकिन जो व्यक्ति लालची इंसान के साथ रहता है उसके साथ भी बुरा ही होता है मित्रों, क्योंकि लालच का कोई अंत नहीं होता है। अगर आप किसी लालची इंसान के साथ रहेंगे तो मित्रों उसकी संगति का असर आपके स्वभाव पर कहीं ना कहीं आएगा ही सही, और जो इसे रंग में भंग डालने की भी कोशिश करते हैं। जी हाँ मित्रों, लालच लालच बहुत ही बुरी बला होती है। इसलिए मित्रों, लालची इंसानों के साथ आपको किसी भी प्रकार का कोई भी संबंध नहीं रखना है। और यदि आपके आसपास कोई लालची इंसान भी है तो मित्रों उससे तुरंत दूरी बना लीजिए। अब मित्रों, हम प्रतिदिन तमाम तरह के लोगों से मुलाकात करते हैं, लेकिन हम उनकी प्रवृत्ति को भाप भी नहीं पाते हैं। मित्रों, इन बातों को जो हमने बताई है आज ही अपने जीवन में उतार लिया जाए तो मित्रों हर व्यक्ति की पहचान आसानी से कर सकते हैं और इन सुझावों का पालन करने से हम हर प्रकार के मुश्किल हालात से बच सकते हैं। अब मित्रों, बहुत से लोग तो ऐसे होते हैं जो आपके मुंह पे आपके और आपकी पीठ पीछे दूसरे के होते हैं। जी हाँ, कहने का तात्पर्य ये है कि मित्रों बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो आपके मुंह पर आपकी तारीफों के फूल बांधते हैं और मित्रों जैसे ही आपके पीठ पीछे होते हैं आपकी मित्रों उन बुराइयों के कांटे बो देते हैं। क्योंकि मित्रों यह इंसान कभी भी किसी के नहीं होते। मित्रों उदाहरण के लिए कहा जाए तो यह लोग बिन पिंडे के लोटे होते हैं। कभी आपकी तरफ गुड़केंगे तो कभी आपके दुश्मनों की तरफ गुड़केंगे। जी हाँ मित्रों, तो इन गुड़कने वाले लोगों से भी आपको सभी प्रकार की दूरियां रखनी है। इनको अपने जीवन में मित्रों कभी भी आने नहीं देना है, वरना यह आपके लिए सबसे बड़े काल आपके जीवन के साबित हो सकते हैं। अब मित्रों बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो सिर्फ भरोसेमंद होने का दिखावा करते हैं। जी हाँ, ध्यान से सुनिएगा, लेकिन असल में वह अपने उद्देश्य को पूरा करने के लिए आपके साथ होने का नाटक करते हैं। अगर आप ऐसे लोगों को यानी अच्छे और बुरे लोगों को पहचानना सीख जाए तो एक अलग बात है, लेकिन बहुत बार यह होता है मित्रों कि आप इन लोगों को पहचानने में गलती कर देते हैं।
और ऐसे लोगों से धोखा और चोट खाने से बच भी नहीं सकते। तो मित्रों, इनकी पहचानने की एक उदाहरण हम प्रेस करते हैं कि मित्रों, यह व्यक्ति कैसे होते हैं कि जैसे ही इन्हें काम आएगा, यह तुरंत आपके पास दौड़े आएंगे और आपको भरोसा दिलाएंगे कि अगर आप किसी मुश्किल में हैं तो ये तुरंत आकर खड़े हो जाएंगे और यह कुछ भी नहीं बोलेंगे, ये सिर्फ खड़े होकर मित्रों तमाशा देखते हैं, क्योंकि यही वो लोग हैं जो केवल भरोसेमंद का दिखावे का नाटक करती है। साथ ही मित्रों, ध्यान से सुनिएगा, बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो मुंह में राम और बगल में छुरी रखने वाला काम करते हैं। जी हाँ मित्रों, ऐसे लोग जो बातों से जहर उगलते हैं, यह लोग वही होते हैं। मित्रों, अब यह लोग क्या करते हैं कि आपके मुंह पर चिकनी चिकनी चुपड़ी चुपड़ी बातें करके आपका मन मोह लेते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं इसके पीछे इनका बहुत बड़ा मतलब होता है। और जैसे ही यह मतलब निकल जाता है, इनकी असलियत मित्रों आपके सामने आ जाती है और यह व्यक्ति आपको अपने जीवन में अपनी योजनाओं को गुप्त रखने की आप जितनी भी कोशिश करेंगे, आपके मुंह से यह लोग निकलवा ही लेंगे, क्योंकि मित्रों इनमें एक अलग प्रकार की कला होती है जो आप पहचानने में बहुत बार गलतियां भी कर देते हैं। तो मित्रों, इन गुणों को देखकर आप आसानी से पहचान भी सकते हैं। अब साथ ही मित्रों, ऐसे लोग भी होते हैं जो तुरंत गिरगिट की तरह अपना रंग बदल लेते हैं। मित्रों, यह गिरगिट की तरह रंग कब बदलते हैं? यह ऐसी स्थिति में रंग बदलेंगे जब आप किसी मुसीबत में फंसे हो, जब आपको बहुत ही ज़्यादा किसी इंसान की आवश्यकता है और यह लोग उस वक्त मित्रों बदल जाएंगे। आप सोचेंगे कि यह व्यक्ति आपके हैं, लेकिन मित्रों कहते हैं ना कि असली दोस्त की पहचान मुसीबत के समय होती है, क्योंकि मित्रों सुख में तो हजार आते हैं, लेकिन दुख में अगर कोई एक भी आ जाए तो उस व्यक्ति का चेहरा हम अपने जीवन में कभी भी नहीं भूल पाते। लेकिन ऐसे समय में भी कुछ व्यक्ति ऐसे ही होते हैं जो रंग बदल लेते हैं। अब मित्रों, बहुत से व्यक्ति हमारे जीवन में ऐसे होते हैं जो हमारे पीठ में छुरा घोंपने का काम करते हैं। अब मित्रों कैसे? असल में मित्रों यह लोग अपनी बातों से पीठ में छुरा घोंपते हैं। ध्यान से सुनिएगा कि यह कभी भी हमारे मुंह पर सच नहीं बोल पाते हैं। यह हर वक्त हमारी झूठी तारीफ करते हैं, हमारे वाह वाह करते हैं, लेकिन मित्रों हमारे पीठ पीछे हमारी बदनामी के बीज बो देते हैं और धीरे धीरे उस बदनामी को यह पेड़ में परिवर्तित कर देते हैं और हमारी छवि पर एक धूल जमा कर देते हैं।
जिस वजह से भी कभी-कभी हम अपने जीवन में सफल नहीं हो पाते हैं। तो मित्रों, आज ही से इन सभी अवगुणों को अपने आसपास के लोगों में जरूर देखिएगा और उन लोगों को परखिएगा, वरना मित्रों वह खुद तो अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर ही रहे हैं, साथ में आपकी भी ज़िंदगी बर्बाद कर देंगे और कभी भी आपको अपने जीवन में एक लक्ष्य की ओर आगे नहीं बढ़ने देंगे। तो मित्रों, वीडियो की समाप्ति यहीं पर होती है। अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। साथ ही मित्रों, हमने नीचे कमेंट सेक्शन दिया हुआ है, वहां पर जाइएगा और लिख दीजिएगा जय माता दी। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वह जो स्क्रीन पर लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबा दीजिएगा व पास में वह घंटी भी दबाकर हमारे यूट्यूब चैनल को अभी जुड़ जाइएगा।